State nomination allocations इतनी बड़ी डिसअपॉइंटमेंट आज फेस हुई है कि जितनी लास्ट फाइनेंशियल ईयर में भी नहीं हुई थी। तो क्या हुआ आज? तो आज ऑस्ट्रेलियन डिपार्टमेंट ऑफ immigration ने अपने 2023 और 24 के स्टेट नॉमिनेशन के एलोकेशन का नंबर डिक्लेयर किया है और वो जो नंबर आया है वो बड़ा ही डिसअपॉइंटिंग है। लास्ट ईयर के कंपैरिजन में अगर आप देखो तो ये जो एलोकेशन हमें मिले हैं वो हाफ से भी कम है, हाफ से भी नहीं, मैं तो बोलूँगा वन थर्ड के आसपास ही है। तो अराउंड सेवन सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट का कट यहाँ पे एलोकेशन में किया गया है। और आज के वीडियो में जानते हैं कि ये एलोकेशन ऐसे क्यों हुए हैं और इसका इम्पैक्ट कैसे आएगा। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है कृणाल नायक, मैं हूँ registered migration agent at Growmore Immigration. I am the founder and CEO and welcome you all to our session, जहाँ पे आपका आज हम बात करेंगे स्टेट नॉमिनेशन एलोकेशन की। तो आज जो स्टेट नॉमिनेशन एलोकेशन डिक्लेयर हुए हैं उसको मैं आपको स्क्रीन शेयर करके ही दिखाता हूँ, तो आपको भी साथ साथ आप मेरे साथ देख पाओगे। तो चलिए, आई थिंक आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो कि ये 23-24 का स्टेट नॉमिनेशन एलोकेशन का प्रोग्राम है, जहां पे एसीटी को 600, 190 और 491 दोनों के लिए, एनएसडब्ल्यू के लिए 2650, 1500, एनटी को तो कुछ नहीं दिया है और तस्मानिया को भी 600 600 सीट्स दिए हैं। और टोटल अगर आप देखो तो पूरे 190 को मिला के 190 के लिए उन्होंने 10,300 और 491 के लिए 6,400 इतने सीट्स दिए हैं। अब यही वेब पेज पे अगर आप ऊपर जाके देखते हो तो डिपार्टमेंट ने ये जो पहले उनका प्लानिंग लेवल डिक्लेयर किया था कि ऐसे ऐसे प्लान होगा, permanent migration programme migration planning level, तो माइग्रेशन प्लानिंग लेवल में क्या डिक्लेरेशन हुई थी कि स्किल इंडिपेंडेंट जो है उनको 32,000 मिलेंगे और ये जो रीजनल visa है उसमें भी 32,300 और ये जो स्टेट और टेरिटरी नॉमिनेटेड visa है उसमें 30,000। सो अगर आप ऊपर ऊपर से हिसाब लगा लो तो 63,000 के आसपास ये जो स्टेट एलोकेशन कोटा होना चाहिए, लेकिन उसकी वजह अगर आप देखो यहाँ पे तो ये स्टेट एलोकेटेड कोटा ओनली
दस हज़ार तीन सौ।
6,400, तो टोटल मिला के अराउंड 17,000 के आसपास है। So this is not actually something the government is doing what's been declared earlier. लेकिन यहाँ पे उन्होंने अगर आप ऊपर पढ़ो तो यहाँ पे उन्होंने बताया है कि ये जो एलोकेशन हुए हैं वो जस्ट बिकॉज ऑफ डिपार्टमेंट के पास बहुत सारे केसेस हैं जो ऑलरेडी लॉन्च हो चुके हैं और वो डिपार्टमेंट को प्रोसेसिंग करने में दिक्कत हो रही है, and that's why just to slow down the program उन्होंने ये कट दिया है। और ऐसा भी कहा है कि ये जो nomination allocations do not reflect the total number of visa application in this category and do not limit the number of visas Able to be granted in this visa category. So इसका मतलब क्या हुआ कि ये शायद ये जो अभी एलोकेशन हुए हैं वो थोड़े से इंट्रीम एलोकेशन हो सकते हैं और बाद में जाके अगर डिपार्टमेंट नया पॉइंट सिस्टम लेके आता है या डिपार्टमेंट कोई नए चेंजेस लेके आता है और या फिर डिपार्टमेंट का वर्कलोड कम हो जाता है, तब जाके डिपार्टमेंट नए कोटा स्टेट्स वगैरह को देगा and then they can start reflecting the new numbers. लेकिन ये होगा कि नहीं होगा ये कहीं भी भी डिपार्टमेंट ने कंफर्म नहीं किया है। So I am not in a right mind to give you any indication के बाद में ये स्टेट का जो कोटा अलोकेट हुआ है तो उससे ज़्यादा कोटा बाद में अलोकेट होगा। So right now we don't have any information on hand कि क्या क्या होगा, लेकिन मैं आपसे एक और चीज़ शेयर करना चाहूँगा कि आज ACT, Australian Capital Territory, South Australia और वेस्टर्न Australia से हमें ईमेल भी आए हैं। जो जो भी सब्सक्राइबर जो जिन्होंने किया होगा उन सबको आए होंगे। I am not claiming कि सिर्फ मुझे आए हैं, लेकिन ACT migration का अगर आप ये ईमेल देखो मेरे स्क्रीन पे, अगर आपको शायद दिख रहा होगा, अगर ये ईमेल देखो तो ये ईमेल काफ़ी लंबा ईमेल लिखा है और उसमें उन्होंने एक ऐसा इंडिकेशन दिया है कि I will read it for you कि given the lower allocation this year, अगर आप यहाँ पे मेरे साथ पढ़ सकते हो कि given the allocation, lower allocation this year, you can expect the number of invitation to decrease, which will also likely result in higher minimum score merit and invitation, uh, meriting the invitation. Please advise your client accordingly. So मैं अभी आपका migration agent आपको ये एडवाइस करने आया हूँ कि ये जो कोटा रिड्यूस हुआ है उसकी वजह से ACT का ऐसा बोलना है कि ये जो चीज़ें हैं वो थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती है और जो पॉइंट रिक्वायरमेंट है वो हाई हो सकता है, मतलब कि जिनके हाई पॉइंट्स होंगे उनको ही इनवाइट मिलेगा, बाकी जिनके कम पॉइंट्स हैं उनको इनवाइट शायद ना मिले, ऐसा भी हो सकता है। सो एक दूसरी बात मैं यहाँ पे आपको एम्फेसाइज करना चाहूँगा, इसी ईमेल में ACT ने मेंशन किया है कुछ ऐसी बात जो अब तक क्लियर नहीं थी। तो ये जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ने ये जो पूरा कोटा एक लाख नब्बे हज़ार का अलोकेट किया है, तो वो कोटा कौन सा है और कितने कितने लोगों के लिए है? Is it for the main applicant कि एक जने की चार जने की फैमिली है तो वो भी इंक्लूड हो जाएगी। तो उसके बारे में काफ़ी अच्छा नोट दिया है कि ये अगर, अगर आप मेरे साथ पढ़ो तो number of is one hundred ninety ninety thousand places, the state and territory nominated planning is level is thirty thousand four hundred places and the regional planning is thirty two thousand, जो हमने आगे देखा। This means the overall number of visas the government plans to grant in this program 2023 will be broadly similar to the number of visas granted in the past year. Note, a migration planning level refers to the number of visa delivered under the migration program each year for each category and count not only the primary applicant but any accompanying dependents they may be included in their application. So एक लाख नब्बे हज़ार में सिर्फ मेन एप्लीकेशन का जो इस जिसका इनवाइट आता है उसको काउंट नहीं किया जाएगा। एक लाख नब्बे हज़ार में एक जने की चार मेंबर्स की फैमिली है तो वो चार वहाँ पे काउंट होंगे। तो अगर एक एक फैमिली को visa मिलता है जहाँ पे चार मेंबर है तो एक लाख नब्बे हज़ार माइनस चार, तो ये ऐसे कैलकुलेशन होगी। और टोटल migrants जो लाए जाएंगे वो हंड्रेड एंड नाइन्टी थाउजेंड लाए जाएंगे, not hundred and ninety thousand applicants. इसका एक सिंपल सा लॉजिक या कैलकुलेशन अगर आप लगा के चलो तो उसमें क्या होता है कि अगर आप लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर आप मोस्टली एप्लीकेशंस कपल्स लॉन्च करते हैं, तो अगर आप कपल हो, अगर आप you know you are two people, तो ये नंबर सीधा हाफ हो जाता है। तो, तो अगर आप सीधा सीधा कैलकुलेशन करते हो तो ये जो 190,000 का नंबर है वो सीधा हाफ हो जाता है। और अगर ज़्यादा बड़ी फैमिलीज आती हैं तो ये नंबर और कम हो जाएगा। सिंगल एप्लीकेंट्स होंगे लेकिन there are not many single applicants who are applying under these these streams. हाँ, definitely there are lot of single applicants, I am not saying कि सिंगल अप्लाई ही नहीं करते, लेकिन ज़्यादातर जो ये माइग्रेशन migration में जो फैमिली स्किल migration में आते हैं they are families, you know couples या फिर with couples with kids. So ये नंबर बड़ा शॉकिंग है और मैं आपको एक ही बात बताना चाहूँगा कि जो लोग जनरल स्किल migration में ट्राई करना चाहते हैं, प्लीज़ इंक्रीज योर पॉइंट्स, अपने पॉइंट्स बढ़ा दीजिए। कोई भी ऑक्यूपेशन आप काम कर रहे हो या कोई भी ऑक्यूपेशन आपका जो जनरल स्किल migration में आप जा रहे हो, उस ऑक्यूपेशन में you have to be the highest ranking EOI. आपका ईओआई वहाँ पे हाईएस्ट रैंक करना चाहिए, तभी जाके आपको इनवाइट मिलने के ज़्यादा चांसेस हैं। गिवन के construction industry, health care industry, teaching industry, agriculture और टेक्नोलॉजी, तो ये सब में जो लोग काम कर रहे हैं उनको भी मेरा यही एडवाइस रहेगा कि प्लीज़ इंक्रीज योर पॉइंट्स। जो भी करके आप इंग्लिश इंप्रूव कर लो या नाटी कर लो या पार्टनर का Skill Assessment, पार्टनर का इंग्लिश, जो भी कर सकते हो, ये सारी चीज़ें मिला के make a combine, you know, a combo which has the highest point in your point score, तभी जाके आपके बेस्ट चांसेस रहेंगे। So this is the caution. दूसरी बात, अगर आपको पॉइंट्स में अगर आप नहीं कर सकते हो तो दूसरा अल्टरनेटिव आपका एम्प्लॉयड स्पॉन्सर्ड visa का है और एम्प्लॉयड स्पॉन्सर्ड visa में काफ़ी अच्छे सक्सेसेस अभी आ रहे हैं। तो employed sponsored visa is also not bad. So आप फोर एट टू जिस अगर एलिजिबल हो या फिर वन एट सिक्स डायरेक्टली अगर वन एट सिक्स के लिए एलिजिबल हो तो दोनों स्पेसिस में आप जा सकते हो एंड आप अपना visa अक्वायर कर सकते हो। So best of luck guys. ये थोड़ी सी बहुत डिसअपॉइंटिंग न्यूज़ थी, तो आई थॉट के let's share and let's give some hope to our viewers कि जो हमें देख रहे हैं कि अभी जो लोग 70 पॉइंट्स पे, 65 पॉइंट्स पे या 75 पॉइंट्स पे हैं उनके ऑक्यूपेशन में, उनके लिए थोड़ा मोटिवेशन है कि please just because of that, हाँ अगर माइग्रेशन प्रोग्राम बाद में जाके सीट्स अलोकेट हो जाती है जो पहले डिक्लेयर हुई थी, दैट्स अमेजिंग न्यूज़। लेकिन अगर वो सीट्स अलोकेट नहीं होती है और यही जो है, यही सच है, if this is the only truth, in that case मैं आपको यही एडवाइस करूंगा कि please try and increase your points या फिर you go for the employer sponsored visa. अगर आपको visa एम्प्लॉयर स्पॉन्सर्ड में जा रहे हो या जीएसएम स्किल्ड visa में जा रहे हो, कोई भी हेल्प चाहिए, I am here. My name is Krunal Nayak.
I am a registered migration agent at Growmore Immigration and I am happy to help. Thank you so much for watching this video. अगर आपको हमारा वीडियो कंटेंट अच्छा लगा है तो प्लीज़ आपके फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो डेफिनेटली लाइक और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Thank you so much.